अगर आप इस वक्त ये वीडियो देख रहे हैं, मोस्ट लाइकली Holi के दौरान आप ये देख रहे हैं, इसलिए Holi मुबारक। और Holi अधूरी है बिना thandai के। Thandai एक Drink है जो दूध से बनता है, हालांकि कई लोग उसमें भांग डालकर पीना प्रेफर करते हैं। ये भांग वाला वीडियो नहीं है भाई, बिल्कुल क्लीन है, इसलिए इसे आप बच्चों को भी सर्व कर सकते हैं, बड़ों को भी सर्व कर सकते हैं। ये एक ऐसा Drink है जो आपको ठंडा करेगा, अंदर से रिफ्रेश रखेगा। और हाँ, जब Holi के अंदर आप नाचते हैं, गाते हैं, खेलते हैं, कूदते हैं, जो एनर्जी लॉस होता है ना, ये उसकी भरपाई करेगा। तो बनाते हैं हमारा Thandai Drink. और हाँ, एक बार फिर से Holi मुबारक। ऑलराइट, देखिए thandai जो हम बना रहे हैं उसके लिए हमें लेना है फुल फैट मिल्क। नाउ ऐसा नहीं है कि मतलब फुल फैट मिल्क ही चलेगा, आप चाहें तो टोन्ड मिल्क का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट फुल फैट अच्छा रहता है, एक अच्छा माउथ फील आता है, गाढ़ा होता है, टेस्टी होता है। सो, दूध को हम उबालेंगे, let it come to a boil. In the mean time हम बनाएंगे thandai की पेस्ट। ये जो पेस्ट है इसे बनाने के लिए जितनी भी सामग्री है उसे आपको भिगो के रखना है। करीबन आधा घंटा से पौना घंटा अगर आप भिगो के रखेंगे, नरम हो जाएंगे, पिसने में आसानी होगी। ये है काजू। देखिए जो thandai होती है ना, आ, उसके अंदर ड्राई फ्रूट होता है और मसाले होते हैं। ये है भीगा हुआ बादाम, ये है पिस्ता। सो बादाम, काजू, पिस्ता, बढ़िया चीज़ें। ये है इलायची। इलायची भी हमने भिगो के रखी थी। थोड़ी सी काली मिर्च। ये है खसखस जिसे मैंने पानी में भिगो के रखा था, ये भी पानी समेत इसमें जाएगा। ये है सौंफ। इसमें हम डालेंगे वाटरमेलन सीड्स और ये है खीरे के बीज। जी हाँ, खीरे का बीज। इसमें मैं डाल रहा हूं रोज वाटर। इसमें हम डालेंगे सिनेमन पाउडर और थोड़ा सा नटमेग पाउडर, दोनों बढ़िया फ्लेवर देते हैं। इसमें हम डालेंगे ये भीगा हुआ केसर और उसका थोड़ा सा पानी। इसमें हम डालेंगे just a little dash of water, इतना कि ये अच्छे से पिस जाए। At the same time thick paste होनी चाहिए, इसलिए not too much of water. Perfect. अब इसे हम फाइन प्यूरी कर लेंगे।
परफेक्ट। वाह, इसकी खुशबू it's too good, awesome. और बढ़िया रंग आया केसर का। दूध के अंदर उबाल आ गया, उसे हमने हल्का कर दिया। उसके अंदर अब हम डालेंगे चीनी। चीनी आपके स्वाद के ऊपर है और इसके अंदर जाएगा हमारा ठंडाई का ये पेस्ट। मेक श्योर जब आप ये डालें कंटिन्यूसली दूध को आप हिलाते रहें ताकि इसके अंदर लम्प्स ना बने। ना अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है और इसे देना है एक क्विक बॉईल। होगा क्या, बॉईल होने से, गर्मी लगने से जो स्पाइसेस हैं वो अपना फ्लेवर रिलीज करेंगे और बढ़िया तरीके से। तो देखिए, वैसे देखा जाए तो दो तरीके हैं। आप चाहें तो इसी मसाले के अंदर दूध डालकर सर्व कर सकते हैं, वो भी ठंडा ही है। लेकिन अगर आप उसे एक बार उबाल लेते हैं, केसर अपना रंग छोड़ेगा, जो मसाले हैं वो अपनी खुशबू थोड़ी सी एक्स्ट्रा रिलीज करेंगे और वो खाने में बढ़िया लगेगा। खाना बोला मैंने, पीने में बढ़िया लगेगा। देखा, खो गए अपने खानों में। ऑलराइट, बढ़िया खुशबू आ रही है इसकी। इसे हम एक क्विक बॉईल देंगे और उसके बाद गैस को करेंगे बंद। Look at this nice beautiful thick thandai, और इसकी जो खुशबू है मसालों की पूरी किचन में फैली हुई है। मेरी किचन में महक रही है इनफैक्ट। इसे अब हमें कंप्लीटली ठंडा करना है। जब हम इसे सर्व करते हैं, ये या तो टोटली चिल्ड हो फ्रिज के अंदर या फिर आप इसमें बर्फ़ डालकर भी सर्व कर सकते हैं। अब चलते हैं टिप्स एंड ट्रिक्स की तरफ, जहां पर हम जानेंगे कि ठंडाई बनाते वक्त किन बातों का हमें ध्यान रखना है। जब भी हम ठंडाई दूध बनाते हैं, आप उसे अगर फ्रेश बना रहे हैं, मतलब ठंडाई का मसाला, मेक श्योर कि जितने भी Ingredients हैं उसे आप आधे घंटे के लिए कम से कम पानी में भिगो के रखें। ऐसा करने से क्या होगा, जो Ingredients है सारे के सारे वो नरम हो जाएंगे और पिसने में आसानी होगी। अगर आपके पास केसर नहीं है घर पर, जो कई लोगों के पास कई बार नहीं होता, आप हल्दी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चुटकी भर हल्दी एक अच्छा रंग देती है, एट the same time हल्दी एक बहुत ही ज़्यादा हेल्दी इंग्रेडिएंट भी है। एक बार आपने ठंडाई का ये दूध तैयार कर लिया, आप इस दूध के साथ कई अलग-अलग तरीके की रेसिपीज भी बना सकते हैं। मिसाल के तौर पर इसी दूध के अंदर आप थोड़ा सा चावल डालकर खीर बना सकते हैं, बन जाएगी ठंडाई खीर। वहीं पर इसी दूध के अंदर पिसा हुआ चावल डालेंगे तो फिर नहीं बन जाएगी। इसी दूध को आप पकाते रहेंगे तो ठंडाई बासुंदी तैयार हो जाएगी। साथ ही इसको आप जब अच्छे से रिड्यूस करेंगे, गाढ़ी हो जाएगी तो ठंडाई रबड़ी तैयार हो जाएगी। मतलब एक डिश है, एक Drink है, उससे आप कई अलग-अलग चीजें बना सकते हैं। वैसे मेरा पर्सनल फेवरेट है इसी के अंदर एक वनीला आइसक्रीम डालकर एक ठंडाई मिल्कशेक बनाकर पीना। तो ये थे हमारे टिप्स एंड ट्रिक्स। चलते हैं Recipe की तरफ।
हम लेंगे खूब सारी आइस और उस पर डालेंगे ये thandai. ऑसम। और हमारी thandai Drink डन। मैं इस रंग की कसम खाता हूं,
मैं जो भी बनाऊंगा अच्छा बना।
एक चुटकी रंग
एक चुटकी रंग की कीमत तुम क्या जानो।
सिंदूर की बोलो ना।
सिंदूर को नहीं।
अरे सिंदूर।
और हाँ, Holi मुबारक। अंकल क्या हो गया, किस पे कांच पे बैठा हुआ है, क्या कर रहा है? आवाज कहाँ से आ रही है फिर? कुछ नहीं कर रहा था। क्या फर्क पड़ता है, तू कलर अलग ले लो,
अच्छा लगता है फ्रेम में।
ये मेरे ब्रांड कलर्स हैं।
शेफ में तो
बेबी पिंक। नहीं नहीं, वो छोटा पप्पू कैमरा से जो तू अंदर आ जाता है वो वाला,
पप्पू के
वो पप्पू कैमरा कहाँ है?
लेंस
लेंस है।
हाँ लगा। हाँ अब, अब जोश में आया ना, धीरे धीरे वार्म अप होगा ना तेरा, फिर तेरे को बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर खुद आ जाएगा। अभी तो नहीं, बड़े बड़े से ले लेता हूँ, ऐसे कर लेता हूँ, एफर्ट लगता है ना। मेरे बाल सफेद है, दिख नहीं रहे। हाँ, इसमें मेरी डबल चिन दिखेगी।
अभी तो सिंगल ही नहीं दिख रही सर।